Hello everyone, welcome back to Let's Learn Everyone. आज का टॉपिक है कनेक्टर्स या conjunctions, linking words, transition words, कुछ भी बोल सकते हैं हम इनको, मतलब वो वर्ड्स जिनसे हम दो सेंटेंसेस को कनेक्ट करते हैं। तो आज ऐसे ही कुछ Connecting Words आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, साथ ही सभी के मीनिंग तो बताऊंगी ही और एग्जाम्पल भी आपके साथ डिस्कस करूंगी। तो चलिए करते हैं वीडियो स्टार्ट। वीडियो स्टार्ट करने से पहले रिक्वेस्ट है, प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक नहीं किया। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और शेयर करें। फर्स्ट वर्ड है अबव ऑल। अबव ऑल का मतलब होता है सर्वाधिक महत्वपूर्ण या सबसे ज़रूरी। एग्जाम्पल है money is important for me but my family is above all. मतलब मेरे लिए पैसा महत्वपूर्ण है लेकिन मेरा परिवार सबसे ऊपर है, मतलब सबसे ज़रूरी है या सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, मतलब महत्वपूर्ण है। तो अबव ऑल का मतलब होता है सर्वाधिक महत्वपूर्ण या सबसे ज़रूरी। अगला वर्ड है एक्चुअली। एक्चुअली का मतलब होता है वास्तव में, सचमुच, हकीकत में, सच में या असलियत में। एग्जाम्पल है इसका, actually I didn't want to stretch the matter further so I said sorry to him. मतलब दरअसल या वास्तव में या असलियत में मैं इस मामले को और आगे नहीं बढ़ाना चाहता था या चाहती थी, इसलिए मैंने उससे माफ़ी मांगी। तो एक्चुअली मतलब वास्तव में। नेक्स्ट है all in all. All in all एक कनेक्टिंग फ्रेज है जिसका मतलब होता है सब मिलाकर या कुल मिलाकर। एग्जाम्पल है all in all it was one of the fantastic dance performance of her. मतलब कुल मिलाकर या सब मिलाकर यह उसके शानदार नृत्य प्रदर्शनों यानी डांस परफॉर्मेंस में से एक था। तो ऑल इन ऑल का मतलब होता है सब मिलाकर या कुल मिलाकर, मतलब ओवरऑल। नेक्स्ट वर्ड है ऑलमोस्ट। ऑलमोस्ट का मतलब होता है लगभग या करीब करीब। एग्जाम्पल है इसका we need to hurry up, it is almost five thirty and we have to reach the party by six o'clock. इसका हिंदी मीनिंग है हमें जल्दी करने की ज़रूरत है, लगभग साढ़े पाँच बज चुके हैं और हमें छः बजे तक पार्टी में पहुंचना है या करीब करीब छः बजे तक पार्टी में पहुंचना है। तो ऑलमोस्ट मतलब लगभग या करीब करीब। नेक्स्ट वर्ड है अपार्ट फ्रॉम। अपार्ट फ्रॉम के दो मीनिंग होते हैं, एक मतलब होता है के अलावा, के अतिरिक्त या साथ ही, और दूसरा मीनिंग होता है को छोड़कर। फर्स्ट मीनिंग से एग्जाम्पल है apart from reading I also love music and dancing. मुझे पढ़ने के अलावा संगीत और नृत्य का भी शौक है।
नेक्स्ट मीनिंग से एग्जाम्पल है apart from the low salary it is not a bad job. मतलब कम वेतन या कम सैलरी के अलावा यह कोई बुरा काम नहीं है। तो अपार्ट फ्रॉम का मतलब होता है के अलावा और को छोड़कर। नेक्स्ट है as a matter of fact. ये एक कनेक्टिंग फ्रेज है, इसका मतलब होता है वास्तव में, असल में या सच तो यह है कि। एग्जाम्पल है she hate him but as a matter of fact he has helped her whenever she needed. मतलब वह उससे नफरत करती है लेकिन वास्तव में या असल में या सच तो यह है कि जब भी उसे ज़रूरत हुई उसने उसकी मदद की। नेक्स्ट है एटलीस्ट। एटलीस्ट का मतलब होता है कम से कम। एग्जाम्पल है इसका you should learn at least five new words per day to enhance your vocabulary. मतलब आपको अपनी शब्दावली मतलब Vocabulary बढ़ाने के लिए रोज़ाना या प्रतिदिन कम से कम पाँच नए शब्द सीखने चाहिए। तो एटलीस्ट का मतलब होता है कम से कम, मतलब मिनिमम। नेक्स्ट है by virtue of. By virtue of का मतलब होता है की वजह से या के कारण से। बाय वर्चू ऑफ की जगह पर because of का भी यूज़ कर सकते हैं। एग्जाम्पल है I missed my train by virtue of not reaching the station on time. मतलब समय पर स्टेशन नहीं पहुंचने की वजह से या के कारण से मेरी ट्रेन छूट गई। यहाँ पर I missed my train because of भी बोल सकते थे। नेक्स्ट है बियॉन्ड। बियॉन्ड का मतलब होता है से परे, के बाहर या के आगे। एग्जाम्पल है our success was far beyond what we thought possible. इसका मतलब है हमारी सफलता जो हमने सोचा था उससे कहीं आगे थी, मतलब जो हमने सोचा था उससे परे थी या जो हमने सोचा था उसके बाहर थी या उसके आगे थी। तो बियॉन्ड मतलब के परे। नेक्स्ट है by means of. By means of का मतलब होता है की सहायता से, की मदद से, के द्वारा या से, मतलब कोई काम जो किसी दूसरी चीज़ की हेल्प से हो। एग्जाम्पल है you can speak fluent English only by means of practice and dedication. मतलब आप धारा प्रवाह मतलब फ्लुएंट इंग्लिश केवल अभ्यास और समर्पण के माध्यम से बोल सकते हैं, यानी कि अभ्यास, प्रैक्टिस और डेडिकेशन की हेल्प से या मदद से बोल सकती हैं। नेक्स्ट है डिस्पाइट। डिस्पाइट का मतलब होता है के बावजूद या होने पर भी। एग्जाम्पल है despite studying hard he could not crack the exam और he could not pass the exam. मतलब बहुत मेहनत करने के बाद भी या के बावजूद भी वह परीक्षा में सफल नहीं हो सका। Next is even so. Even so का मतलब होता है फिर भी या तब भी। इसका एग्जाम्पल है she had a little money in her purse, even so she gave some of it to a beggar.
मतलब उसके बटुए यानी कि पर्स में थोड़े से पैसे थे, फिर भी उसने उनमें से कुछ एक भिखारी को दे दिए। तो इवन सो का मतलब होता है फिर भी या तब भी। नेक्स्ट है इवन दो। इवन दो का मतलब होता है भले ही, चाहे, यद्यपि या हालांकि। एग्जाम्पल है he is running a successful business even though he is not well educated. मतलब वह एक सफल व्यवसाय चला रहा है, भले ही या चाहे वह अच्छी तरह से शिक्षित ना हो। मतलब भले ही वह अच्छी तरह से शिक्षित नहीं है, लेकिन फिर भी वह एक सफल व्यवसाय चला रहा है। तो इवन दो का मतलब होता है भले ही, चाहे, यद्यपि या हालांकि। अगला है इवेंचुअली या at last. Eventually, at last या फाइनली, इन सभी के मीनिंग होते हैं आखिरकार, अंततः, अंत में या आखिर में। एग्जाम्पल है I was very nervous at the beginning but eventually या फाइनली या at last I have cracked the interview. मतलब मैं शुरू में बहुत नर्वस था या नर्वस थी, लेकिन आखिरकार या अंततः या आखिर में मैंने इंटरव्यू क्रैक कर लिया, मतलब इंटरव्यू को पास कर लिया। तो इवेंचुअली मतलब आखिरकार। नेक्स्ट है फर्दरमोर या मोर ओवर। इन दोनों ही वर्ड्स के मीनिंग सेम होते हैं, मतलब इसके अलावा, साथ ही साथ, इसके अतिरिक्त या ऊपर से। एग्जाम्पल है she is very beautiful and furthermore या moreover she has a loving and caring heart. मतलब वह बहुत खूबसूरत है और इसके अलावा या साथ ही साथ या ऊपर से उसके पास एक प्यार करने वाला और देखभाल करने वाला दिल है। तो फर्दर मोर या मोर ओवर इन दोनों का ही मीनिंग होता है इसके अलावा या साथ ही साथ। नेक्स्ट है हाउएवर। हाउएवर के दो मीनिंग्स होते हैं। फर्स्ट मीनिंग है तथापि, फिर भी, तो भी या लेकिन। और जो दूसरा मीनिंग होता है वो होता है कितना भी, चाहे जैसे भी या किसी भी तरह। हाउएवर के इन सभी मीनिंग्स को एग्जाम्पल से ज़्यादा अच्छे से क्लियर कर पाएंगे। तो एग्जाम्पल है फर्स्ट मीनिंग से I am starving however I have nothing to eat. मैं भूख से मर रहा हूँ लेकिन मेरे पास खाने के लिए कुछ नहीं है, या फिर भी मेरे पास खाने के लिए कुछ नहीं है। नेक्स्ट है you can't catch her however fast you run. आप कितनी भी तेज़ दौड़ें आप उसे पकड़ नहीं सकते, या आप चाहें जैसे भी दौड़ें आप उसे पकड़ नहीं सकते। नेक्स्ट है however I sit I am not getting it comfortable. मतलब मैं चाहे जैसे भी बैठूं या किसी भी तरह बैठूं मुझे आरामदायक नहीं लग रहा है। नेक्स्ट है इन ल्यू या instead of. In lieu of या इंस्टीड ऑफ का मतलब होता है के बजाय, के बदले में, के स्थान पर या की जगह पर। इन ल्यू ऑफ या instead of. In lieu of या इंस्टेड ऑफ का मतलब होता है के बजाय, के बदले में, के स्थान पर या की जगह पर। एग्जाम्पल है why have you purchased fast food in lieu of fruits या इंस्टेड ऑफ फ्रूट्स। मतलब आपने फलों के बदले में या फलों की जगह पर फास्ट फूड क्यों खरीदा है। नेक्स्ट है लेस्ट। लेस्ट का मतलब होता है कहीं ऐसा ना हो कि, कदाचित, क्या जाने या नहीं तो। एग्जाम्पल है work hard lest you should fail the exam. मतलब कड़ी मेहनत करो, ऐसा ना हो कि आप परीक्षा में असफल हो जाओ, या कड़ी मेहनत करें कहीं आप परीक्षा में असफल ना हो जाएं। नेक्स्ट है वाइल या विल्स्ट मतलब जबकि। एग्जाम्पल है she is an extrovert girl whilst या while her sister is an introvert. मतलब वह एक बहिर्मुखी लड़की है, मतलब उसे लोगों से मिलना जुलना, बातचीत करना पसंद है, जबकि उसकी बहन अंतर्मुखी है, मतलब उसे अकेले रहना ज़्यादा पसंद है। तो वाइल या विल्स्ट का मतलब होता है जबकि। तो ये था आज का वीडियो। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें।